सोनल चौहान की जन्नत की खुशियों में उनके बॉइफिन साहिल जारू की नजर लग गई है दरसल बात यह है कि सोनल चौहान को उनके बॉइफिन साहिल जारू ने मुंबाई एपोर्ट पर थपर मार दिया और उनकी इस हरकत के बाद सोनल ने पुलीस में शिकायद जीत दर्च करवा दी है वैल जहां सोनल की फिल्म जन्नत की काम्याबी के बाद वो सात्वे आसमान पर थी वहीं थपर की गुंज ने उन्हें दोबारा जमीन पर वापर जरूर ला दिया होगा हमारी आज की स्टोरी नमबर थ्री जन्नत फेम सोनल जोहान जहां एक तरफ अपनी फिल्म जन्नत की काम्याबी से खुश थी वहीं दूसरी तरफ उनकी खुशियों की उम्र इतनी छोटी होगी ये उन्होंने सोचा नहीं होगा जन्नत की सक्सेस को एक रेडियो स्टेशन में सेलेबरेट करने के बाद तो उनकी एकसाइटमेंट का ठिकाना नहीं था और अपनी फिल्म से जुड़े रिस्पॉंस को जाने के लिए ही वो इस रेडियो स्टेशन में मौझूद थी जापर उनके खुशी उनके चहरे से साफ जलक रही थी लेकिन उस इवेंट पर सोनल थी काफी हडबड़ी में क्योंकि उनने इस इवेंट के तुरंग बाद हाइद्रबाद की फ्लाइट पकड़ने के लिए मुंबई एरपोर्ट पहुँचना था लेकिन उनने इस बात की खबर नहीं थी कि एरपोर्ट पर उनकी बॉइफरिन साहिल जारू उनका इंतजार कर रहे थे साहिल जारू राहूल महाजन ट्रग्स मामले में एक आरोपी भी है और एरपोर्ट पहुचने के बाद सोनल की जन्नत की खुशियों में मानो ग्रहन सा लग गया दरासल हुआ ऐसा कि एइपोर्ट पहुँचने के बाद सोनल और उनके बॉइफरिन के बीच गर्मा गर्म बहस हो गई और जैसे ही वो फ्लाइट के लिए बॉर्डिंग पास लेने आगे बढ़ी साहिल ने उनका रासा रोका और गुस्से में अपना आपाक होने के बाद साहिल ने सब के सामने सोनल को एक थपड़ जड़ दिया माना ये जा रहा है कि साहिल की गुस्से की वज़ा जन्नत में काम मिलने के बाद सोनल उन्हें लगातार नजर अंदास कर रही थी और साहिल को सोनल का ये behavior बरदाश्ट ना हुआ जिसके कारण उन्होंने सोनल के लिए इतना कड़ा रवया अपनाया और साहिल की इस हरकत के बाद सोनल की complaint की बिना पर पुलिस ने उन्हें गिरफतार कर लिया और उन पर IPC के तहट कई तरह की धाराएं लगाई गई है बरदाश्ट से थपड़ खाने के बाद भी सोनल ने अपने commitments निभाने के लिए हाइदरबाद की flight तो जरूर पकड़ी लेकिन उसके बाद उनसे मीडिया का किसी तरह का contact नहीं हो पाया है सोनल के साथ हुए हाथसे के दूसरे ही दिन चरनत की success party से भी सोनल गुमशुदा रही इस party में film की पूरी unit मौजूद थी मगर सोनल शायद मीडिया के सवालों से बचने के लिए इस party में नहीं आई लेकिन फिर भी अपनी team की lead actors के साथ हुए इस हाथसे के बारे में इन सभी का ये कहना था किसी भी film की success का श्रय इस film से जुड़े सबी लोगों को जाता है ऐसे में अगर film की actresses खुशी में शरीक ना हो पाए तो ऐसी situation में film की बाकी लोगों का क्या reaction होगा इनकी बातों से तो यही जाहिर है कि ये सबी सोनल को miss कर रहे थे फिल्म की काम्याबी के बाद तो इन सबी को जननत मिली गई है लेकिन इस फिल्म से डेब्यू करने वाली सोनल चौहान को जहां प्रोफेशनल लाइफ में जननत मिल गई वहीं उनकी निजी जिन्दगी में उनके बॉइफिर्ण से हुई तकरार ने उन्हें नरक जैसा ऐसा जरूर दिलाया होगा काइनाथ खान के साथ अभिलाशा सिंग, जूम, मुंबई